पाट का शीर्षक है टेसु राजा बीच बाजार सबसे पहले सुनते हैं ये कविता पाट टेसु राजा बीच बाजार खड़े हुए ले रहे अनार इस अनार में कितने दाने जितने हो कंबल में खाने कितने हैं कंबल में खाने भेड भला क्यों लगी बताने एक जुंड में भेडें कितनी एक पेड पर पत्ती जितनी एक पेड पर कितने पत्ते जितने गोपी के घर लत्ते गोपी के घर लगते कितने कलकत्ते में कुट्ते जितने बीस लौक तेईस हजार दाने वाला एक अनार तेसू राजा कहें पुकार लाहो मुझको दे दो चार अब इसी कविता को सुनते हैं आप जैसे ही एक प्यारे से बच्चे की आवाज में इस कविता पाट को कुछ छोटे बच्चे भी दोहराते हैं आप भी दोहराना ठीक है तो सुनो ये कविता टेसू राजा बीच बाजार खड़े हुए ले रहे अनार इस अनार में कितने दाने इस अनार में कितने दाने जितने हो कंबल में खाने भेड भला क्यूं लगी बताने एक जुंड में भेडे कितनी एक पेड पर पत्ती जितनी एक पेड पर कितने पत्ते जितने गोपी के घर लत्ते कितने गोपी के घर लत्ते कितने कलकत्ते में कुत्ते जितने बीस लाख तेईस हजार दाने वाला एक अनार टेसू राजा कहें पुकार लाओ मुझको दे दो चार अब इसी कविता को सुनते हैं संगीत के साथ टेसू राजा बीच बजार खड़े हुए ले रहे अनार टेसू राजा बीच बजार खड़े हुए ले रहे अनार इस अनार में कितने दाने जितने हो कंबल में खाने जितने हैं कंबल में खाने धेड भला क्यों लगी बताने टेसू राजा बीच बजार खड़े हुए ले रहे अनार टेसू राजा बीच बजार खड़े हुए ले रहे अनार एक जुंड में भेले कितनी एक पीड पर पत्ती जितनी एक पेड पर कितने पत्ते जितने गोपी के घर लत्ते एसु राजा बीच बजार खड़े हुए ले रहे अदार एसु राजा बीच बजार खड़े हुए ले रहे अदार गोपी के घर लत्ते कितने कलकते में कुटे जितने बीस लाखते इस हजार दाने वाला एक अनार एसु राजा कही पुकार लाओ मुझको दे दो चार एसु राजा कही पुकार लाओ मुझको दे दो चार टेसु राजा बीच बाजार अभियापने सुनाई कारिक्रम कि नियंत्रन पुष्पलता कुमार तक्नीकी समन्वय सतीष्टलाडे द्वन्यंकन दीपक पांडे नर्मान सहयोग दावुद्याल चत्रुबेदी नर्मान वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुती C I E T N C E R T